गुद बॉरिंग क्लास लास्ट वीडियो में हमने टाइम जोन एंड इंटरनेशनल डेट लाइन यह डिसकस किया था आई होप आपको कॉंसेट क्लियर हो गया होगा आज हम कुछ और छोटे-छोटे टॉपिक्स डिसकस करने वाले हैं जिसमें जो हमारा सबसे पहला टॉपिक जो क्या होता है यह हमें कैसे पता लगा गाए इन जनर बगल करें तो हम क्याते हैं कि इंडिया का जो प्राइमस में इंडिया में मानते हैं मालीजी कि दिली मेंete कि Black Grid प्रदेश में भी बारा बजा होगा और इधर गुजरात में भी बारा बजा होगा ठीक है तो ये तो हमारा एक तरह से कह सकते हैं हमारे time zone के इसाब से time है ठीक है standard time है यह हमारा लेकिन local time जो है उसमें सूरज का बहुत important role है local time का मतलब suppose कि ये हमारा इंडिया है और इंडिया क का जो Central Meridian है वो है 82 degree and half ठीक है और इंडिया क्योंकि 0 degree से East में है तो ये degrees बढ़ती होई चली जाएंगी ठीक है 82 and half है तो कहीं 83 भी होगी कहीं 84 85 86 ऐसे जो है ये बढ़ती चली जाएंगी ठीक है और इधार अगर हम देखेंगे तो 81 80 79 78 इस तरह से वाइना सूती चली जाएंगी और यह हमारा क्या है यह Central Meridian है इंडिया का हम इसको follow करते हैं अपनी पूरी country में time जो चलता है वो इसी के हिसाब से चलता है अब local time का मतलब यहां पर हम local time को कभी भी यह नहीं बताते हैं कि आप घड़ी में क्या time होए पांच बजा है हमारे local time के साब से नहीं हमारा तो पूरी country में यह की time चल रहा है तो जो घड़ी में हुआ है वह पूरी country में हुआ है local time क्या है कि sun is overhead sun should be overhead on that particular longitude माली जे कि 83 डिग्री पर ऐसी for example बता रहा हूं 83 डिग्री पर बिहार है ठीक है बिहार अब बिहार में तो पहर के 12 बजे sun overhead पर है ठीक है तो बिहार वालों का local time तो बारा हो गया बारा पीएम जह हम 84 पर गए तो बिहार का कोई दूसरा माली जे district है माली जे कि यहां पर पटना है ठीक है अब 83 से 84 पर जाएंगे तो आपको पता है 1 डिग्री जह हम cross करते हैं तो 4 मिनिट का difference आ जाता है तो यहां पर कितना बजा होगा 12 बज़के 4 मिनिट पीएम का ठीक है फिर और आगे जाते हैं तो यहां पर माली जे सपोज कोई X नाम का शहर है तो यहां पर कितना बज़ेगा 12 बज़के 8 मिनिट ठीक है यहां पर Y नाम का कोई शहर है यहां पर कितना बज़ेगा 12 बज़के 12 म का ठीक है और इस तरफ भी वैसे ही होगा ठीक है माल लीजे 83 से हम 82 पे आते हैं तो हमारा कितना होगा 4 मिनट कम हो जाएगा कितना हो जाएगा 1156 एम है ना 81 पे आते हैं तो क्या हो जाएगा 1152 एम तो यह जो पूरा कॉंसेप्ट है यह सुरज पे डिपेंड करता है कि सुरज जब किसी एक लॉंगिट्यूट पर ओवर हैड होगा मींस सन की रीज़ हमको वर्टिकल जब हम रिसीव करेंगे उस समय को हम उस पर्टिकुलर लोंगिट्यूट का लोकल time हमेशा चार मिनट से डिफर करेगा clear ठीक है इसको रफ कर देते हैं कि इसी डाइगराम से समझ लेते हैं एक और टापिक और एक और टापिक है जिसको हुँ होते हैं IST means Indian Standard Time यानि कि वो टाइम जो हम इंडिया में फॉलो करते हैं for example again हम वही GMT वाला मना लेते हैं डाइग्राम GMT यानि कि zero degree और हमें पता है कि इंडिया का जो Central Meridian है that is 82.5 degree यह हमारा Central Meridian है इन इंडिया यहाँ पर बज़ा है बारा PM अब हम time को कैसे calculate करेंगे आपको पता है एक degree में 4 मिनट होते हैं तो 82.5 में क्या हो जाएगा 82.5 को जब आप into करेंगे 4 से तो answer आएगा 3.30 इसको आप 60 से divide करेंगे तो answer आएगा 5.5 यानि कि 5.5 गंटे और क्योंकि East में जा रहे है तो time plus होगा यानि कि इंडिया को जो time है वो 12 में हम 5.5 यानि कि कितना 17.5 answer आएगा यान 17.5 का मतलब हो जाएगा हमारा शाम का 5.30 ठीक है तो यह जो 82.5 है यह इंडिया का central meridian है यह line जो है कहां पर है यह अगर आप search करने की कोशिश करेंगे इंडिया के map में तो अलाहबाद और अगर किसी को आपत्ती हो सकती है तो अभी इसका current नाम है प्रियाग राज प्रियाग राज में एक जगा है नैनी वहां से यह line होकर पास होती वहां से यह line गुजरती है ठीक है और इस line को यानि कि 82 and half को हम क्या मानते हैं इंडिया का central meridian और इसी को हम ISD भी लिखते हैं यानि कि इंडियन standard time clear नेक्स्ट टॉपिक हमारा आएगा great circle and small circle great circle and small circle great circle and small circle great circle क्या होते हैं यह आप definition जान लीजिए कि कोई भी लाइन कोई भी imaginary लाइन जो की अर्थ को अर्थ को टू एक्वल पार्ट में डिवाइड करती है उसको हम great circle कहते हैं for example equator line क्या करती है equator equator में ही equal आ रहा है equal दो एक्वल पार्ट में अर्थ को डिवाइड करती है यानि कि जो equator है वो एक latitude line तो है ही साथ में वो क्या है एक great circle भी है उसके लाब आप longitude दिखें अगर तो यह longitude भी क्या कर रहा है zero degree longitude है यह क्या कर रहा है अर्थ को दो पार्ट में डिवाइड कर रहा है यानि कि ये भी एक great circle है लेकिन longitude के साथ क्या है कि जितने भी longitude होते हैं वो सभी के सभी अर्थ को दो equal part में divide करते हैं ठीक है? सपोज ये वाली line देख लीजे ये घूम के उस तरफ से आएगी ठीक है? ये घूम के उस तरफ से वापस आएगी और अर्थ को दो equal part में divide करेगी अब क्योंकि हम एकी तरफ देख पा रहे हैं अब हम अब बार 3D चीज तो है नहीं तो आप ये समझ दीजे कि ये line इधर से जा रही है और घूम के उस तरफ वापस आएगी यानि कि अर्थ को दो equal part में divide करेगी यानि कि जितने भी longitudes हैं हमारे all longitudes are great circle अब हम latitude को देख लेते हैं ये तो हमारा 0 degree latitude है लेकिन अगर हम 10 degree पर जाएं तो क्या हो रहा है 10 degree के नीचे वाला थोड़ा सा छोटा एरिया है उपर वाला बहुत बड़ा एरिया है यानि कि equal part में नहीं हो रहा है कहीं पर भी longitude बनाएंगे तो देखेंगे equator को छोड़ कर except equator no latitude is dividing earth into two equal parts ठीक है तो यानि कि equator को छोड़ कर किसी भी तरह का latitude चाहे वो 1 degree हो या 90 degree वो great circle नहीं है तो जितने भी latitude great circle नहीं है वो क्या है वो small circle ठीक है तो एक बाद फिर से repeat कर लेते हैं जो भी line earth को दो equal parts में divide करती है उसको हम क्या कहते हैं उसको कहते हैं great circle all longitudes are great circle and equator is a great circle except equator all latitudes do not divide earth into two equal parts that means they are called small circle clear तो ये दो topic आज के वीडियो में पढ़ाने थे तो इस वीडियो के लिए इतना ही अगले वीडियो में हम अगला chapter स्टार्ट करेंगे और आपका जो latitude longitudes का chapter था वो इस वीडियो में खत्म होता है सारे के सारे topic clear ठीक है thank you so much का